हेलोँ 騫्रेंड्स वेल्कम बेक टो एर यूट्यूब चैनल इसल्लिय! वितामीन बारे में जो की है। जो की बहुत ही इंपंटेंट वितामीन vardır और लोगों को इसके बारे में बहुत ही कम knowledge है कि यह क्या क्या काम करता है तो जिस vitamin के बारे में आज हम बात करेंगे उसका नाम है vitamin C और यह limsi के नाम से product आता है market में जो मैं आपको show करूँ अभी मेरे channel के साथ बने रहें और इतनी देर में आप मेरे channel को like, share, subscribe कर दो और नीचे इन लगे bell notification को on कर दो Friends, यह जो आज मैं जिस दवाई के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ उसका नाम limsi है और सबसे पहले इसकी discovery हुई थी एक disease होती है scurvy उसको ठीक करने के लिए बाद में जैसे जैसे इसकी research आगे बढ़ी तो यह कई चीजों में लाबकारी पाई गई तो इसके मैं main function बतायता हूँ आपको hyperthyroidism मतलब जिनका thyroid level ज़्यादा रहता है उनके लिए और trauma के लिए means जैसे किसी को चोट लग गई हो उसको जल्दी ठीक करने के लिए शरीर की immunity बढ़ाने के लिए और गला खराब होने के लिए उसको ठीक करने के लिए गले खराब को इन सब चीजों में limsi useful है तो इसकी dose भी मैं आपको बता देता हूँ और इसके side effect भी बता देता हूँ इसकी dose है adult की 500 mg मतलब बड़े आदमी इसकी एक गोली ही लेंगे और जो बच्चे होएंगे उनकी dose है 300 mg तो बच्चों को एक गोली ना दें इसकी बच्चों को दें इसकी आदी गोली चूसने के लिए दिन में एक बार और बड़े लें सिरफ इसकी एक गोली दिन में एक बार एक बार से दो बार ना लें, पूरे दिन में 500 mg की डोड़ी है पूरी, और इसको ज़्यादा एकसीड ना करें, और इसके साइड इफेक्ट भी बतायता हूं, कि विटामिन C का एक तो जो बड़ा साइड इफेक्ट है, इसको लेने से किसी किसी को वोमिटिंग भी आ सकती है, तो ये एक इसका साइड इफेक्ट है, बाकि इसके कोई खास साइड इफेक्ट नहीं है, और कुल मिलाके ये बोड़ी के अंदर पोशन को बनाती ही है, और जो भी हमारे शरीर में कुछ कम्या होती है, और सेल मैनुफेक्चरिंग में, सेल को रिकावर करने में भी ये काम कर होती है, तो आपने जिसने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, या फर्स टाइम मेरी वडियो देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कर दें, थैंक्यू,